आटो एक्सपो 2020 में लगभग सभी आटो मोबाइल कमपनीज ने अपने शांदार वीकल्स पेश किये हैं जिस कार का हम बेसबरी से इंतजार कर रहे थे वो भी इस आटो एक्सपो में पेश की गई जी हाँ हम बात कर रहे हैं मारूती सुजुकी जिमनी की जैसा कि आप जानते हैं कि मारूती सुजुकी ने अपनी लोग पर ये आफ रोड सुबी जिपसी का प्रोड़क्शन पिछले साल बंद कर दिया था ऐसे में नई जिमनी भारत में जिपसी की जगह लेगी और आज के इस वीडियो में हम आपको मारूती जिमनी के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए और अगर आप यहाँ नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल NJ हिंदी को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि आप ऐसे ही फायदेबन वीडियो उसका भी मिस ना करें बता दें कि आटो एक्सपो में कंपनी ने जिमनी के तीन डोर वेरियंट को पेश किया था लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक भारत में जिमनी का फायव डोर वेरियंट लाँच किया जाएगा बात करें एंजिन की तो भारत में मारूती सुस्की जिमनी को 1.2 लीटर पेटरल एंजिन के साथ लाँच किया जा सकता है लुक की अगर बात करें तो जिमनी में दिये गए राउंड हेड लैम्प और फॉग लैम्प इस ओफ रोड एस्यूवी के लुक को काफी स्टाइलिश बनाते हैं वहीं मारूती सुस्की जिमनी ओफ रोड एस्यूवी होने की बज़ा से इसका ग्राउंड क्लेरेंस जादा है बात करें फीचर्स की तो जिमनी के भारत में लाउंच होने वाले मॉडल में टच स्क्रीन इन्फोटेन्मेंट सिस्टम, रिवर्स पार्किंग कैमरा, लेंड डिपार्चर वार्निंग और डूल सेंसर ब्रेक स्पोर्ट जैसे प्रीमियम फीचर्स मिलने की उमीद है बात करते हैं कि क्यों जिपसी को भारत में बंद कर दिया था, तो भारत में आने वाली मारूती सुस्की जिपसी असल में सेकंड जेरेशन सुस्की जिमनी थी और नए सेफटी नॉम्स के अनुरूप ना होने की वज़ा से कमपनी ने पिछले साल जिपसी को बंद कर दिया लेकिन अब कमपनी नई जिम्टी के फोर्थ जिनरेशन मॉडल को भारत में लॉंच करने वाली है जो की सभी नए सेफटी नॉर्म्स के अनुरूप है फानली अब कीमत की बात करें तो जानकारों के मताबिक भारत में मारूती सुस्की जिम्नी की कीमत 5,00-7,00 रुपए के बीच हो सकती है तो दोस्तों आपको ये शांदार ओफ रोड एस यूबी मारूती सुस्की जिप्सी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताइए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए थैंक्यू वेरी मच